अगर आपके Instagram से आपके पास यहाँ पर मेल आ चुका है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं स्मॉल की स्क्रीन आपको बराबर में शो हो रही है, यहाँ पर देखने को मिल रहा है you are ready to start earning with gift, ठीक है। इस पर मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूँ कि आखिर आपको कितने फॉलोवर्स पर मिल जाता है और आपको क्या करना होता है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर आई बटन पर आपको मिल जाएगी। उस वीडियो को देखकर और आप अच्छी तरीके से समझ सकते हैं और आप भी यहाँ पर Instagram से अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कंटिन्यू का ऑप्शन मिल गया है। यहाँ पर मुझसे वो बोला जा रहा है कि जो अर्निंग से रिलेटेड जो भी अपनी बैंक डिटेल है वो आप यहाँ पर ऐड कीजिएगा और उसके बाद में आप यहाँ पर पेमेंट निकाल सकते हैं, ठीक है। प्रोफाइल यहाँ पर ओपन करके दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर प्रोफेशनल डैशबोर्ड पर सिंपली क्लिक करता हूँ। उसके बाद में आप यहाँ पर देख पा रहे हैं पे आउट का ऑप्शन मिल गया है। तो मुझे यहाँ पर सारी चीज़ें अपनी फिल करनी होंगी। अब उसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पर पे आउट पर हम सिंपली क्लिक करेंगे या फिर आपके पास मेल गया है तो आप वहाँ से भी इन सारी चीज़ों को सेटअप कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर सबसे पहले तो मैं वहीं पर चलता हूँ और मैं यहीं से ही सारी चीज़ों को सेटअप करता हूँ। कंटिन्यू सेटअप, इस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपको सामने कुछ इस तरीके से आएगी। अपना फर्स्ट नेम डालेंगे और अपना लास्ट नेम डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, कंट्री आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। यही सारे ऑप्शन आपको वहाँ पर भी करने पड़ते हैं, ठीक है। पर मैं आपको यहाँ पर इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि सबसे अच्छा तरीका है यहाँ से आप कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक करता हूँ। क्या है तो मैं यहाँ पर मैंने इंडिया सेलेक्ट कर ली है। इसी के साथ में आपको यहाँ पर बिजनेस टाइप, ठीक है, आप क्या करते हैं वो आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ इंडिविजुअल, ठीक है, आपको ये सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में आपको नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक कर देना है। तीसरा स्टेप आ जाता है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर सारी डिटेल डाल देना है, जैसे कि अपना फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और इसी के साथ में मिडिल नेम है तो आप डाल देंगे, डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, अपना फुल एड्रेस डाल देंगे, ठीक है। इसी के साथ में सिटी, आप कौन सी सिटी से हैं, इसी के साथ में स्टेट, जिप कोड और आपका यहाँ पर postal code. Zip code postal code एक ही होता है। phone number डालेंगे, अपनी ईमेल आईडी डालेंगे, इसी के साथ में अपना पैन कार्ड यहाँ पर नंबर डाल देंगे। यहाँ पर मिल जाता है टी I N, यानी कि आपको अगर आप टैक्स भरते हैं, अगर आपका जी एस टी नंबर है तो वो आप यहाँ पर डाल देंगे, वरना इसमें डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद में आपको टिक करना है। टिक करने के बाद में आपको नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक कर देना है। तो मैंने यहाँ पर नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक कर दिया है और जो स्टेप आ जाता है वो आ जाता है अब हमारा चौथा स्टेप, ठीक है।
उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आएगा। तो आप अपना यहाँ पर जो भी मेथड में आप यहाँ पर पेमेंट लेना चाहते हैं वो आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि अगर आप यहाँ पर बैंक ट्रांसफ़र, ठीक है, इस पर आप सिंपली क्लिक करना चाहें तो इस पर आप सिंपली क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक कर देना है। पर बैंक कंट्री यानी कि जो बैंक है वो आपकी किस देश में है, जैसे कि इंडिया में है तो आपको यहाँ पर इंडिया सिलेक्ट करना है। इसी के साथ में आपका यहाँ पर बैंक अकाउंट करेंसी यानी कि जो आपका बैंक अकाउंट करेंसी है, यानी कि किस करेंसी में जो आपका बैंक अकाउंट खुला हुआ है। जैसे कि मेरा यहाँ पर इंडियन करेंसी में है तो यहाँ पर I N R मिल जाता है। अगर आपका यू एस ए में होता तो वहाँ पर डॉलर चलता है जो कि उस देश की करेंसी है, तो वहाँ पर आपको डॉलर का आइकन यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर अपना यहाँ पर फर्स्ट नेम और मिडिल नेम, लास्ट नेम, वही सारी चीज़ें आती हैं जो कि मैंने आपको पिछले बता दिया है, ठीक है। इसी के साथ में आपको यहाँ पर I F S C code डालना है और आपको यहाँ पर bank account number एंटर कर देना है। इस तरीके से करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं इन सारी चीज़ों को यहाँ पर फिल कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर अपनी डिटेल डाल दी है। उसके बाद में लिंक पे आउट मेथड, इस पर हम सिंपली क्लिक कर देते हैं। आपको डिटेल को आपको अच्छी तरीके से यहाँ पर चेक भी कर लेना है कि आखिर ऐसा नहीं है कि आपने यहाँ पर डिटेल गलत डाल दी है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ऐड your tax info, ठीक है। तो अगर आपके सामने इस तरीके से आता है तो ऐड टैक्स इन्फो, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखने को मिल रहा है tax world like to receive the following information about technical Prem Shankar. तो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, आपको परमिशंस को अलाउ कर देना है। यहाँ पर एक्चुअली में होगा क्या, जो आपकी टैक्स की इंफॉर्मेशन है वो आपसे मांगी जाएगी, जैसे कि पैन कार्ड है और बाकी की डिटेल है, ठीक है। तो आपके सामने यहाँ पर आ जाता है टैक्स इन्फो गेट स्टार्टेड, ठीक है, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। आपको यहाँ पर अगर आप एक बिजनेसमैन हैं, बिजनेस अगर आपका अकाउंट है तो आप यहाँ पर बिजनेस सिलेक्ट करेंगे। बिजनेस में ये होता है अगर आप कोई कंपनी वगैरह चला रहे हैं तो वहां पर ये बिजनेस में आता है, ठीक है। अगर आप खुद का ही काम करते हैं पर्सनली तो इसमें आ जाता है इंडिविजुअल, ठीक है। तो ये आपका इंडिविजुअल ही होना चाहिए। अगर आप कोई कंपनी वगैरह जॉब करते हैं जॉब करते हैं तो उसमें यह है कि आप खुद से कर रहे हैं, ठीक है। बिजनेस वो होता है जैसे कि अगर आपने कोई भी कंपनी ओपन की, ठीक है, जैसे कि मुकेश अंबानी जी हैं तो वो एक बिजनेसमैन है, ठीक है, आप जानते हैं। तो इसी तरीके से आपको इसमें बिजनेस और इंडिविजुअल सिलेक्ट करना होता है और इसी तरीके के जो फॉर्म है वो आपको यूट्यूब पर भी भरना होता है। तो ये सारी चीज़ें वो ही है, ठीक है। उसके बाद में आपको आ जाता है अगर आप यहाँ पर यू एस ए से हैं तो आपको यस पे सिंपली क्लिक करना है और आप यू एस ए से नहीं है तो आपको सिंपली नो पर सिंपली क्लिक करना है। इसी के साथ में अगर आप यू एस ए जाते हैं या फिर जाकर फिर वापस आते हैं, या फिर हो सकता है आपकी वाइफ यू एस ए की है और आप यहाँ पर इंडिया के हैं, ठीक है, तो आपको यहाँ पर ये तीसरा ऑप्शन सिलेक्ट करना है। पर ना तो मैं कभी गया हूँ यू एस ए और ना तो कभी मुझे लगता है मैं जाऊँगा, ठीक है, ना तो मैं यहाँ पर यू एस ए का हूँ, तो मैं यहाँ पर नो पर सिंपली क्लिक करूँगा। उसके बाद में हम यहाँ पर ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे, आपके सामने यहाँ पर तीसरा ऑप्शन आ जाता है। इसमें पूछा जा रहा है कि जो आप पेमेंट है जो आप यहाँ पर रिसीव करेंगे वो किसी दूसरे के मेथड से या फिर आप इसके खुद ओनर हैं, ठीक है। तो मैं हाँ यहाँ पर खुद ओनर हूँ, मैं किसी थर्ड पार्टी के जरिए यहाँ पर जो पेमेंट है अमाउंट है वो नहीं ले रहा हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सिंपली नो पर सिंपली क्लिक कर दूंगा। उसके बाद में हम नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक कर देंगे। आएगा enter name and tax payer identity verification number T I N, यानी कि ये आपका एक पैन कार्ड नंबर होता है, ठीक है। जो बाकी की डिटेल्स है मेरी यहाँ पर ऑटोमेटो फिल हुई भी आ रही है, जो कि मैं यहाँ पर पहले ही भर चुका हूँ, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जैसे कि फुल नेम, ठीक है, यहाँ पर देखने को मिल रहा है। मैं अपनी यहाँ पर कंट्री सिलेक्ट कर दूंगा। जो चीज़ अगर नहीं आ रही है तो वो आप यहाँ पर इंफॉर्मेशन फिल कर देंगे, जैसे कि इंडिया, तो मैंने यहाँ पर इंडिया सिलेक्ट कर दिया है। नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में जो बाकी की डिटेल्स है मेरी यहाँ पर पहले हुई भरी हुई आ रही है, क्योंकि मैं इसमें पहले ही भर चुका हूँ, ठीक है। यहाँ पर नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक करता हूँ। Tax information, add your mailing address, ठीक है, आपको यहाँ पर एड्रेस देखने को मिल जाएगा। अगर आपका सेम एड्रेस है परमानेंटली तो नेक्स्ट पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। तो हमारा सेम एड्रेस है तो हम नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक कर देंगे। जीरो ऑफ सर्विसेज, ठीक है, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है और आपको यहाँ पर सिंपली नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक कर देना है। उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा, तो आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते जाना है और आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा, यानी कि सिग्नेचर, ठीक है। तो आपको यहाँ पर एक सिग्नेचर करने होते हैं, जैसे कि आपने मैंने पहले आपको बताया था कि YouTube का जो टैक्स फॉर्म होता है वो भरा जाता है, तो उसमें भी आपको यहाँ पर सिग्नेचर करना होता है। अब सिग्नेचर आप यहाँ पर कर सकते हैं। सिग्नेचर के तौर पर आप जो भी यहाँ पर नेम लिखना लिखना चाहें, जिस भी तरीके के आप यहाँ पर सिग्नेचर करते हैं, तो हालांकि इसमें डिजिटली उस तरीके से तो सिग्नेचर नहीं कर सकते हैं अपलोड वगैरह, तो आप अपना यहाँ पर नाम एंटर कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना नेम एंटर कर देता हूँ। उसके बाद में आपको यहाँ पर टर्म एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट कर लेना है। जो सिग्नेचर हैं वो आपके किस डेट के हैं वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। जैसे कि आज यहाँ पर उन्नीस तारीख है या फिर बीस तारीख है या अठारह तारीख है, ठीक है। यहाँ पर तीन ऑप्शन दिए गए हैं, क्योंकि इसलिए क्योंकि आप जानते हैं कुछ देश ऐसे हैं जो कि उनकी जो डेट है वो अलग अलग होती है, ठीक है। यानी कि अगर आपने है ना आज अठारह तारीख है तो वहाँ सत्रह तारीख है, ठीक है। तो इस तरीके के भी कुछ देश होते हैं जो कि उन देशों की जो तारीख है वो हट बचकर चलती है, ठीक है, क्योंकि हर देश का जो कैलेंडर है वो सेम नहीं है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं उन्नीस दिसंबर है, तो मैं यहाँ पर उन्नीस दिसंबर ही सिलेक्ट कर लेता हूँ।
उसके बाद में हम यहाँ से टिक करेंगे, नेक्स्ट पर हम सिंपली क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा form W eight B E N, ठीक है, जो कि एक यू एस ए फॉर्म होता है। यहाँ पर आपको जो पर्सनल डिटेल्स है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। आप इसे चाहें तो प्रिंट भी कर सकते हैं। मैंने आपको पिछली वीडियोस में बताया था कि आप किस तरीके से किसी भी वेबसाइट को आप पी डी एफ फाइल में बदल सकते हैं और उसे आप प्रिंट कर सकते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में या फिर आप यूट्यूब चैनल पर भी जाकर देख सकते हैं। तो चलिए मैं इसे पूरी की पूरी इस तरीके से यहाँ पर स्क्रॉल करूँगा। आप यहाँ पर सारी डिटेल को आप यहाँ पर चेक करेंगे, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पर सबमिट फॉर्म, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। अगर आपको कोई गलती लग रही है तो आपको यहाँ पर मिल रहा है मिक चेंज, इस पर आप सिंपली क्लिक करके और आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो चलिए मेरा फॉर्म बिल्कुल सही है और जो इन्फॉर्मेशन है वो एकदम बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। तो मैं यहाँ से सिंपली क्लिक कर दूंगा सबमिट पर। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं टैग प्रोफाइल, ठीक है, आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कुछ आपकी प्रोफाइल इस तरीके से है। अगर आप यहाँ पर अपडेट वगैरह करना चाहें तो कर सकते हैं, वरना आपको इसमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी जानकारी सही है तब ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पर डन कर देना है। तो जो आपकी टैक्स इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पर ऐड हो चुकी है और इसके अलावा आपको इसमें कुछ भी करना नहीं होता है। तो यहाँ पर जो लोड है वो यहाँ पर हो रहा है हमारा, और उसके बाद में हम यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे। जो येलो कलर का आइकन आ रहा है पे आउट का, वो आप यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। इसके बाद में हमारे पास यहाँ पर एक मेल भी आ चुका है, लग रहा है मुझे कुछ इस तरीके से यहाँ पर मेल आ चुका है, ठीक है। ओपन Instagram, अब आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जो Instagram है अब आपका यहाँ पर डायरेक्ट ओपन हो जाएगा। तो अब आपको इसमें कुछ भी करने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। एक बार मैं यहाँ पर रिफ्रेश करूँगा तो मैं इसे अपडेट कर लेता हूँ। अभी एप्लीकेशन हमारा यहाँ पर अपडेट हो चुका है। चलिए हम इसे ओपन कर लेते हैं। उसके बाद में हम प्रोफाइल पर सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर अपने प्रोफेशनल डैशबोर्ड पर सिंपली क्लिक करेंगे। उसके बाद में आप यहाँ पर देख पा रहे हैं पे आउट का यहाँ पर पहले यहाँ पर जो कि येलो कलर का आइकन आ रहा था वो अब यहाँ पर हट चुका है। उसके बाद में आप पे आउट पर सिंपली क्लिक करके आप यहाँ पर चेक भी कर सकते हैं, ठीक है। जो पहले इंफॉर्मेशन ऐड करने का ऑप्शन आ रहा था वो अब यहाँ से हट चुका है, ठीक है। गिफ्ट पर आप सिंपली क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो अर्निंग है वो आपकी कितनी हुई है, जीरो है, यानी कि अभी मेरी जो अर्निंग है वो यहाँ पर जीरो है, ठीक है। उसी के साथ में पे आउट अकाउंट, इस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे।
तो जो बाकी की डिटेल्स है सब मेरी यहाँ पर आ चुकी है, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कौन से अकाउंट में यहाँ पर पैसा मेरा आएगा, वो सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर ऐड कर दी हैं, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ठीक है। तो मैंने इसे थोड़ा सा ब्लर कर दिया है ताकि जो मेरी पर्सनल जानकारी है वो यहाँ पर लीक ना हो, ठीक है। इसी के साथ में आप जानते हैं कुछ कम्युनिटी गाइडलाइंस भी हैं जो कि यूट्यूब की, तो वो सारी चीज़ों को मैं यहाँ पर नहीं दिखा सकता हूँ, ठीक है। उसके बाद में अगर आपको किसी भी तरीके की स्ट्राइक पड़ती है या फिर आप कोई भी पॉलिसी का उल्लंघन करते हैं तो वो चीज़ आपको इसमें देखने को मिल जाएगी। तो जैसे कि मैं यहाँ पर अभी चलिए मोनेटाइजेशन वाली पॉलिसी पर सिंपली क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ठीक है, सी पार्टनर मोनेटाइजेशन पॉलिसी, जो कि इसकी ये पॉलिसी है, तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपनी सारी इन्फॉर्मेशन इसमें ऐड कर सकते हैं। अगली वीडियोस में हम जानेंगे किस तरीके से हम इसमें कमाई करते हैं, यानी कि अभी तक तो हमने जाना था कि किस तरीके से हमें सारी इन्फॉर्मेशन को ऐड करना है, जैसे ही हमारा पेज मोनेटाइजेशन हो जाता है तब, ठीक है। पर अगली वीडियोस में जानेंगे कि आखिर किस तरीके से हमें, आखिर किस चीज़ का हमें पैसा मिलता है Instagram पर और किस तरीके से हमें अपने bank account में लेना है। तो चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कर दें और आपने अभी तक वीडियोस को लाइक नहीं किया तो वीडियोस को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।